हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें, तिलक शक्ति अनुरक्ति की नहीं, शक्ति की पूजा करता है, शक्ति की समर्पण ही सुकर्म हो, समर्पण ही ग्यान है, समर्पण ही भगती है, तुम्हारा कल्याण मुझग शमा कर देजिए, मुझग शमा कीजिए कर देजिए, मुझग शमा कर देजिए गंगई यह सारे असुर जिनका तुमने निर्मान किया था, वे सब के सब तुम्हारे अहंकार के प्रतीक थे. मैंने तो केवल तुम्हारे अहंकार को नष्ट करने का प्रेतन किया, बस. लेकिन मैं पराजय स्विकार नहीं करूँगा गंगे मैं फिर से इन असरों की उत्पत्ति करूँगा तो मैं फिर से उन्हें नष्ट करने का प्रियास करूँगी ठेरो भारगव निकलते हुए दिन को फिर से रात्री में ढकेलने का प्रियास ना करो पहले गंगा मेरे कर्मों पर प्रतिबंद लगाने के लिए प्रकाट होती थी आज भोले ना भूतनात स्वयम आगए मुझे रोकने के लिए कि इन तो शिवशंकर मैं असुर लोग को असुर शक्तियों से संपन कर रहा हूं तो यह मेरा धर्म है धर्म और मुझे मेरे धर्म से कोई विमुख नहीं कर सकता आप भी नहीं सर्वशक्तिवान पुत्र असुर का उधार करने के हट में तुम यह क्यों भोल रहे हो कि तुम सुयम महातेजस्वी हो भ्रिगू की साक्षात प्रतिमूर्थी हो और स्विष्णि का विकास करने के लिए ब्रमा जुने भ्रिगू आदे रिश्यों को अपने मानसिक पुत्रों के रूप में उत्पन किया था और महर्शी भ्रिगू की पत्नी मेरी पूझ्य मा का संहार किस ने किया था आपके उसी विष्णु में इसी करार तुमने भक्ति इस शक्ति का खड़ उठा लिया य Autumn जेड़ी विष्णु अपनी संटिका प्रयूग कर सकता है तो मैं इसे आपनी संकती का प्रयूग कर सकता हूं पूत्र कदाचित तुम यह नहीं जानते के शक्ति की आंख नहीं होती और जिस शक्ति में विवेक नहीं होता भक्ति नहीं होती वह शक्ति जगत के विनाश का कारण बनती है भारगाव भॉलेनाथ थैंसार भक्तिंप दर्घक की नहीं है शक्ति की पूजा करता है शक्ति की जिस शक्ति से तुमने तपउबल अर्जित किया है वह शक्ति तुम्हारी नहीं पर मेश्वर की है अपने हाथ में हवी लो और उसे वेदी में डालो भारगव क्यों मैं बिना मंत्रों के हवी डाल कर क्यों पाप का फागी बनूं फोले नाथ तो मंत्र सही डालो हवी डालो भारगव क्यों मैं ग्रीम चामुंड़ाई विच्छे स्वाहा नहीं डाल सकते ना तुम्हारे कर्म के पीछे भगवान की प्रेड़ना नहीं है आज तक तुम जो कुछ भी करते आये हो उसके पीछे भगवान विश्णों की प्रेड़ना थी और तुमने अपने अज्ञान से बिना कारण उन्हीं से द्वेश पाल लिया शक्ति परमेश्वर की योगमाया है भारकश जो परमेश्वर के संकेत पर संसार का स्रिजन पालन और संगहार करती हैं और तुमने परमेश्वर की दी हुई शक्ति को अपनी शक्ति माल लिया और उस पर अहंकार भी करने लगे यहीं नहीं तुमने अहंकार पूर्वक तब अरजित करके उसे स्विष्टी के विरुद आच्रण किया कि क्या इससे बड़ा कोई बाप हो सकता है भारगव सत्य को मानो जो हुआ वो तुमने नहीं किया परमेश्वर के संकेट से हुआ तुम स्वयम को परमेश्वर को समर्पित कर दो पुत्र समर्पढ़ ही सुकर्म है समर्पढ़ ही ग्यान है समर्पढ़ ही भागती है तुम्हारा कल्याण मुझे क्षमा कर देजी मुझे क्षमा कीजी कि देवेंद्र कहिए वायुदेव असुर लोक में देव्यप्रकाश यह कैसा चमतकार है चमतकार कुछ नहीं है यह तो स्रिष्टि विकास की सूचना है भक्त प्रलाद और अंधकासुर के तब प्रभाव से असुर लोक में दिव्य शक्तियों का संचार होने लगा है शीग रही वहां गंगावतरन होगा है विधाता आप स्रिष्टि के करणधार है मैं अपनी हट धर्मिता से आपके मार्ग में बाधाएं बनता रहा किन्तु आप उल्हाना देना भूल कर मेरी ध्रिष्टिता को सहते रहें प्रभू मैं आप से क्षमा परार्थी हूं कि भूलिनाथ कि आपके आशिरवात से मैं असूर परंपरा के अंधे सागर से निकल कर प्रकाश के दिव्वे तट पर आ गया हूं अब मुझे गंगा मैया को प्रसंद करने का मार्ग वताइए भगवन भारगव मा की ममता किसी औप चारिकता की याचना नहीं करती तुम बाल सुलब भावना से जाओ वो तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही है मैं कृतार्थ हुआ भगवरे मैं आपके आशिरवात से कृतार्थ हुआ आओ भारगव आओ आज पहली बार मैं ममता मैं गंगा मैया के वास्तविक रूप के दर्शन कर रहा हूं इसका श्रेय भगवान शिव को है मां जिन्होंने मेरी आखों पर बंदी आहंकार की पट्टी को खोल दिया अन्यथा प्रतिशोद की ज्वाला ने मेरे मन की करुणा मां प्रेम शद्धा भक्ति सहानभूति सब जला दिये थे ऐसा मत सोचो भारगव तुम्हारे ज्ञान स्वरूप का तो कभी अभावर रहा ही नहीं नहीं मां वो सारा ज्ञान निरर्थक था जिसने मेरी आत्मा की नहीं मेरे अहंकार की तुष्टी की माता मैंने अपने अनिष्टकारी कृत्यों से आपको बहुत सकाया है मुझे क्षमा करें तुम्हारे द्वारा किये गए अनिष्टकारी कृत्य वास्तव में स्रिष्टी विकास में गुप्त रूप से योग दे रहे थे भारगव तुम उस परवत के समान हो जिससे त हुनिइं के मार्ग में आकर उन ज़र्णों को बहु मुखी बना देता है उन्हें भिन भिन धाराओं का रूप दे देता है कि भारगव सुष्टि का जो बहु मुखी विकास हुआ है वो तुम्हारे ही कारन हुआ है धन्य हो मां धन्य हो आपकी करुणा ने आपकी ममता ने इस दुष्ठ रिदे के बालक में भी गुन ढूंड लिये रिदे में विपरीद भाव रखने से रिदे दुष्ठ नहीं कहला था, भारगव तुम सदा कहते रहे कि गंगे मैं तुम्हें असुरलोक में अफ्तरित करकेही रहूंगा किन्तो इसका ये अर्थ नहीं भारगव कि तुम्हारे रिदे में मेरे ब्रती भक्ति भाव यह तुम्हारी साधना विपरित थी कि ऑग है आज मुझे जो कारण असर लोग पर अफ्तरित करने के लिए बाध्यय कर रही है वो तुम्हारी सापेक्ष भक्ती और तुम्हारी ही विपरित साधना के भल हैं मां मेरे लिए तुम्हारे मन में ऐसे वातसले के भाव और मैं सदा तुमसे द्यश करता रहा मुझे अपनी ममता के आचल में स्थान दे दो मा मुझे ख्षमा कर दो मा मुझे ख्षमा कर दो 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 मुझे ख्षमा की प्रश्चात ख्षमा की आवशक्ता नहीं रहती भारगव जाओ अंधकासर और प्रहलात के साथ मिलकर जब तुम मेरा आवाहन करोगे तो मैं उसी क्षण असुर लोग पर अफ्तरित हो जाओंगी जाओंगी जाओंगी